Hello friend, welcome to Pyara India. Friend, जैसा कि आप सभी को पता है कि मौलाना मजहरुल हक अरबी और फारसी यूनिवर्सिटी के द्वारा कल यानी कि 16 फरवरी 2023 को आलिम पार्ट टू का रिजल्ट जारी किया गया। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि न्यूज़पेपर का कट है जिसमें दिया गया है आलिम पार्ट टू का रिजल्ट जारी। तो आखिर हम ये बात क्यों बता रहे हैं, तो यहाँ पे एक देखिएगा नीचे जब आइएगा तो परीक्षा नियंत्रक जो है इसके आ, साद हामिद, उन्होंने कहा है, यहाँ पे देख सकते हैं कि कहा है कि आलिम पार्ट वन का रिजल्ट पहले ही जारी कर दिया गया है, जबकि आलिम पार्ट वन का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है और इन्होंने कहा है कि आलिम पार्ट वन का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो वेबसाइट के माध्यम से भी हम चलकर दिखाएंगे आप लोग का कि इन्होंने जो बात कहा है ये सही है कि गलत है। हमको लग रहा है कि इन्होंने जो आलिम पार्ट वन का रिजल्ट जो बोले हैं कि जारी कर दिया गया है, ये इनको बोलना चाहिए था फाजिल पार्ट वन का रिजल्ट, क्योंकि फाजिल पार्ट वन का आप लोगों को पता है कि कुछ दिन पहले ही रिजल्ट जारी किया गया था। तो इनको आलिम पार्ट वन कह दिए गए हैं, कह दिए हैं फाजिल पार्ट वन के जगह पर। और अभी आपको दिखा देते हैं वेबसाइट के माध्यम से भी। तो जैसा कि फ्रेंड आप देख सकते हैं कि हम मौलाना मजहरुल हक अरबी और फारसी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं कि रिजल्ट सेक्शन आएगा, रिजल्ट का ऑप्शन आएगा, सिंपल से उस पर क्लिक कीजिएगा। तो वेट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे रिजल्ट ओपन हो गया है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए आलिम पार्ट टू का ही रिजल्ट जो कल जारी किया गया था वही यहाँ पे शो कर रहा है। और इसके नीचे जैसे आइएगा तो फाजिल पार्ट वन का रिजल्ट जारी किया गया है, जबकि आलिम पार्ट वन का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, जबकि उन्होंने कहा है कि आलिम पार्ट वन का रिजल्ट आ गया है। तो हो सकता है बाय मिस्टेक उन्होंने गलती से फाजिल की जगह आलिम बोल दिया है और आलिम का रिजल्ट अभी तक जारी नहीं किया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे ही रिजल्ट आता है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे और उसका भी रिजल्ट जल्द ही जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जितने भी एग्जाम के अभी रिजल्ट जो पेंडिंग है मौलाना मजहरुल हक अरबी को फारसी यूनिवर्सिटी में, उसको जल्द से ही जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड वीडियो में बस इतना ही। वीडियो हेल्प लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और फ्रेंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.